स्वागत है आप सभी लोगों का आज हम तिरूपती बालाजी मंदीर कोटा के आउटर एरिया का थोड़ा सा विजिट करेंगे As usually, मैं खुद मंदीर के अंदर जादा फोटोग्राफी नहीं करती ये चंबल गार्डन के नियर सिचुएटेड है मंदीर की एंटरेंस पे पूजा अर्चना के लिए सामान दिये गए हैं जो आप खरीच सकते हैं मंदीर की एंटरेंस पे भव्य गेट बनाया गया है जिस पे बहुत सारी कारीगरी की गई है बहुत ही बारिक कारीगरी की गई है एक दर्बान जैसे बनाया गया है एक हाती बनाया गया है जिससे एक बहुती अच्छा लुक आता है मैं आपको पास से बता रही हूँ यहाँ पे दर्बान है सबसे उपर की तरफ गुंबद बना के नाम लिखा हुआ है मंदिर श्री वेंकटेश भगवान तीरुपती बाला जी यह बहुती आखों को जुकून देता है पूजा की यह सामगरी हमने ली थी मुझे इतनी इन डिटेल जानकारी तो नहीं है पर एजे नॉर्मल व्यूवर की तरह से बोलू तो यहां का माहुल बहुती शांती दायग लगता है जूकि इसकी विशेशता है अंदर जाने के पश्चात राइट हैं साइड में बहुती ग्रीनरी है और यहां पे भी गार्डन की जो आउटर वोल है वो बहुती मनमोहग है सीडियों से चड़ने के पश्चात मंदिर ऐसा दिखता है। बहुती अच्छी कारीगरी की गई है पर मैंने बहुत ज़्यादा इसका वीडियो नहीं बनाया है। पूजा अर्चना के बाद यहाँ पर प्रसाद दिया गया था। उपपर से देखा जाए तो इसका वीडियो ऐसा लगता है। यहाँ पर पहले पानी रखा जाता था जिससे हम अपने पेर स्वच कर सकते थे। यह द्रश्च में सीडियो से उतरने के पश्चात का दिखा रही हूँ। लाल कलर के पत्तों ने बहुती मनमोख त्रश्च बनाया हुआ है। यह यहाँ पर हमारा मंदिर है। मुझे इतना इन डिटेल तो नहीं पता बट यहाँ पोच के बहुती शांती और सुकुन दायक महोल था। हमने अंदर जाके भी देखा कि गार्डन कैसा लग रहा है। अभी की सिचुरेशन इट केन बी दा केस की डिफरेंट हो। बट यह अभी ऐसा लग रहा था। ग्रीन रिथी। अब मंदिर के बाहर के और प्रस्थान कर रहे हैं या पर सीडिया भी दे गई है और टेग भी दी गई है। सबकी सहूलियत का ध्यान रखा गया है। निकलते समय आप गायों को चारा वगेर भी खिलवा सकते हैं। अगर आपको मेरा ये फर्स्थ चोटा सा मंदिर वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिए और इसे शेयर कीजिए और अगर मेरे चैनल को सपोर्ट करना चाते हैं तो प्लीज इसे सब्सक्राइब कीजिए। मैंने ये फर्स्थ टाइम मंदिर का व्लोग या वीडियो बनाया है तो अगर कुछ बोलने में या बताने में गलती हुई हो तो प्लीज चमा कीजिएगा। मेरा मकसद सिर्फ या बताना था कि ये कितना मनमोहग द्रश्य होता है जब हम यहाँ पे जाते हैं और आप लोग भी इसको विजिट कर सकते हैं for your सुकुन और दर्शन करने के लिए सेफ रहें टेक केर बाई